राजधानी दिल्ली का पुलिस खुद को IPS अधिकारी बताकर एक महिला से दोस्ती की और उसके बाद उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। व्यक्ति दिल्ली के रोहिणी सेक्टर 19 का रहने वाला है और उसका नाम मयंक कपूर है। उसने मैट्रिमोनियल अकाउंट बनाई और उस पर खुद को भारतीय पुलिस सेवा यानी कि IPS अधिकारी बताया और अपनी नकली पहचान बताकर कई सारी महिलाओं को ठग रहा था। इसी क्रम में उसने एक महिला को अपने चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाया और कहा कि वो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई में संयुक्त निदेशक है और आतंकवाद रोधी संबंधित काम करता है। इसके साथ साथ उसे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का प्रभार भी सरकार के द्वारा दिया गया है। ये सारी बात मयंक कपूर ने एक महिला को बताई और उसे अपनी बातों में फंसाकर शारीरिक संबंध बनाता रहा। फिलहाल दिल्ली पुलिस ने इस फर्जी IPS अधिकारी को गिरफ्तार कर लिया है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं Janta Junction. महिला ने बीते दिन स्थानीय थाने में जाकर शिकायत दर्ज करवाई और उसने कहा कि मई महीने में मैट्रिमोनियल साइट पर मयंक कपूर का रिक्वेस्ट आया और उसके बाद दोनों आपस में बातचीत करने लगे, जिसके बाद मिलने का तय हुआ और मई महीने में ही महिला की मुलाकात मयंक से हुई। मयंक ने महिला को कहा था कि वो सीबीआई में संयुक्त निदेशक है और इसके साथ साथ आतंकवाद रोधी संबंधित काम भी करता है और सरकार ने उसे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का अतिरिक्त प्रभार भी दिया है। मयंक ने बताया कि वो 70 लाख रुपए महीने का कमाता है। महिला ने बताया कि मयंक ने एक पहचान पत्र भी दिखाए थे जिसमें ये मेंशन था कि मयंक सीबीआई का एक विशेष अधिकारी है, जिसके बाद ही महिला को ये विश्वास हुआ था कि मयंक जो भी कह रहा है वो सच है, मयंक सचमुच में IPS ऑफिसर है। ये सब कुछ कहते हुए मयंक ने महिला को अपनी ठगी का शिकार बनाया और उसके बाद महिला के साथ शारीरिक संबंध बनाता रहा, जिसके बाद एक दिन महिला मयंक से मिलने जाती है और अचानक से मयंक के पर्स से एक आईडी कार्ड निकलता है जिसमें ये लिखा रहता है कि मयंक दिल्ली पुलिस का सिपाही है। जिसके बाद महिला को असलियत पता चलती है कि मयंक ने अब तक जितना भी कुछ महिला को कहा है वो सारी बातें झूठी है। मयंक दिल्ली पुलिस में सिपाही है और उसने महिला को बेवकूफ़ बनाया है। जब महिला को इन सभी बातों का पता चला तो उसने मयंक का नंबर ब्लॉक कर दिया, जिसके बाद मयंक को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ गया और उसने महिला के साथ लिए हुए निजी तस्वीर को महिला के सभी संबंधी और पड़ोसियों को भेज दिया है और महिला को धमकियां भी दे रहा है। मयंक का कहना है कि अगर तुम चाहती हो कि हमारी निजी तस्वीर को मैं सर्कुलेट ना करूं तो तुम्हें मेरे साथ संबंध में रहना होगा। लेकिन महिला ने इस बात से साफ इनकार कर दिया है और मयंक लगातार महिला और उसकी निजी तस्वीर को महिला के जानने वाले लोगों को भेज रहा है। हालांकि जांच पड़ताल के बाद पुलिस मयंक को रोहिणी सेक्टर 15 के पार्क से गिरफ्तार कर ली है और डीसीपी का कहना है कि मयंक 2013 में एक महिला को अपने जाल में फंसाकर उसे शादी कर ली थी और शादी के बाद दोनों वजीराबाद इलाके में रह रहे थे, जिसके बाद 2014 में मयंक की पत्नी ने मयंक के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई और 2017 में उनका तलाक हो गया था। और तब से ही मयंक डेटिंग ऐप और मैट्रिमोनियल वेबसाइट पर अपनी प्रोफाइल बनाकर महिलाओं को ठगी का शिकार बना रहा है, जिससे पहले 2019 में भी मयंक ने एक महिला को अपने जाल में फंसाकर ठगी का शिकार बनाया था और उसके साथ भी शारीरिक संबंध बनाए थे। महिला को ब्लैकमेल कर रहा था। महिला ने मुंबई पुलिस में मयंक की शिकायत भी दर्ज करवाई थी। तब से मुंबई पुलिस भी मयंक की तलाश कर रही है, लेकिन अब दिल्ली पुलिस ने मयंक को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद अब उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी और मयंक की दिल्ली पुलिस वाली नौकरी तो जाएगी ही, इसके साथ साथ उन सभी महिलाओं को इंसाफ भी मिलेगा जिसके साथ मयंक ने ठगी किया है। फिलहाल पुलिस मयंक को गिरफ्तार करके ले गई है और इस मामले में जांच पड़ताल चल रहा है। इसको लेकर जो भी अपडेट आएगा हम आपको जरूर बताएंगे। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।